अकड़ते अकड़ते एक दिन अकड़ ही गया वो अहम किस बात का साहब जो उड़ते हैं अहम के आस्मानों में जमीन पर आने में उन्हें वक्त नहीं लगता अहम ने तो किसी को भी नहीं बक्षा अयोध्या से वापस आने पर मा कौशल्या ने श्री राम से पूछा रावन को मार दिया तब भगवान श्री राम ने बहुत सुन्दर जवाब दिया महा ग्यानी महा प्रतापी महा बलशाली प्रखंड पंडित महा शिव भक्त चारो वेदों के ग्याता शिव तांडव स्टोत के रचाईता लंकेश को मैंने नहीं मारा उसे मैंने मारा है मैं अहंकार अहम इसने किसी को भी नहीं बक्षा किन सांसों का मैं इतबार करूं जो अंत में मेरा साथ छोड़ देंगी किस धन का मैं अहंकार करूं जो मेरे प्राणूं को बचा नहीं पाएंगी किस तन का मैं हंकार करूं जो अंत में मेरी आत्मा के बोज को उठा नहीं पाएगा भगवान की अदालत में वकालत नहीं होती और यदी सजा हो जाए तो जमानत नहीं होती ग्यान धन और विश्वास तीनों बहुत अच्छे दोस्त थे तीनों में बहुत प्यार था एक वक्त आया जब तीनों को जुदा होना पड़ा तीनों ने एक दूसरे से सवाल किया हम कहा मिलेंगे ग्यान ने कहा मैं मंदिर विद्यालों में मिलूंगा धन ने कहा मैं अमीरों के पास मिलूँगा विश्वास चुप था ग्यान और धन ने विश्वास से पूछा तुम चुप क्यूं हो विश्वास ने रोते हुए कहा मैं एक बार चला गया तो फिर कभी वापस नहीं आऊंगा अपना स्वभाव शूनिके जैसा रखिए बले ही कोई आपको गिनिती में ना ले पर जिसकी बगल में आप खड़े हो जाए उसकी कीमत जरूर बदल देंगे सुन्दर्ता सस्ती है चरित्र महंगा है घड़ी सस्ती है समय महंगा है शरीर सस्ता है सेहत महंगी है रिष्टा सस्ता है निभाना महंगा है सौ काम छोड़कर भोजन करना चाहिए हजार काम छोड़कर स्नान करना चाहिए लाग काम छोड़कर दान करना चाहिए और करोड काम छोड़कर ईश्वर का स्मरन करना चाहिए शब्दों का इस्तमाल आप चाहे कितनी भी समझदारी से कर ले फिर भी सुनने वाला अपनी योगिता और मन के विचारों के हिसाब से ही उसका मतलब निकालेगा इतिहास से शिक्षा ली जाती है पर निर्मे वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए ही लेने चाहिए अगर आपको कुछ लोग पसंद नहीं करते तो परिशान होने की जरूरत नहीं है अब हर एक की पसंद तो अच्छी नहीं हो सकती ना सादा सला देने से रिष्टे बिगड जाते हैं क्योंकि जिन रिष्टों में खामूश समबाद होते हैं वो रिष्टे बहुत हे खास होते हैं अगर आपकी भावना और कर्म सही है तो कुछ भी साबित करने की जरूरत नहीं लोग क्या सोचते हैं क्या बोलते हैं इस बात से कभी डरना मत वो अपना कर्म कर रहे हैं हमें अपना कर्म करना है सत्य को सिद्ध नहीं करना पड़ता सत्य के पास खुद को प्रत्यक्ष करनी की भरपूर ताकत होती है लोटरी सिर्फ पैसे की ही नहीं होती सिंदगी में एक अच्छे इंसान का मिलना भी किसी लोटरी से कम नहीं हे प्रभू मेरे तीन अपराधों को शमा करना ये जानते हुए भी कि तुम सर्व व्यापी हो मैं तुमें हर जगे खोजता हूँ ये मेरा पहला अपराध है ये जानते हुए भी कि तुम शब्दों से परे हो मैं तुमें शब्दों में बांधता हूँ एक नाम देता हूँ, ये मेरा दूसरा अपराध है, ये जानते हुए भी, कि तुम सर्व ग्याता हो, फिर भी मैं तुम्हें अपनी इच्छाएं बताता हूँ, उन्हें पूरा करने को कहता हूँ, ये मेरा तीसरा अपराध है, मेरे सभी अपराधों को शमा करना, हे प्रभू उस सबका खयाल रखना सबका मार्ग दर्शन करना फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखना और हमेशा मुस्कराते रहना